आचार्य जी नमस्कार। आज गॉल ब्लैडर या गॉल पॉइंट, तो छोटे छोटे जो पॉइंट्स हैं उनमें कितना ज़बरदस्त चेंज आता है, उनमें से एक पॉइंट है हमारा गॉल। बहुत सारे थेरेपिस्ट जानते हैं कि ऑटिज़म में हम लोग नाइन गॉल सबसे पहले जो रूटीन में ज़्यादा यूज़ होता है, नाइन गॉल। ऐसे ऑटिस्टिक बच्चे जो बहुत ज़्यादा हाइपर हैं, बहुत तोड़ा फोड़ी करते हैं, कहीं टिक कर बैठ नहीं सकते, बहुत भागम भाग रहती घर के अंदर, ऐसे बच्चों को नाइन गॉल, इसको अलग अलग तरीके देने से भी अलग अलग रिजल्ट्स आते हैं। गुरुजी बहुत बार कहते हैं कि हर पेशेंट के ऊपर अलग अलग टाइप से ट्रीटमेंट देने से अलग अलग तरह के रिजल्ट आएंगे। ऐसे ही ऑटिज़म वाला जो ये केस है, माने ऑटिज़म वाले जो केसेस हैं, इनमें हम लोग C N N S gall, six toe finger gall, one gall into nine ऐसा करके भी देते हैं। नाइन गॉल के भी अच्छे रिजल्ट हैं। कुछ केसेस में देखा गया कि जब नाइन गॉल से भी शांत नहीं होता तो उसको C N N S gall और सिक्स टो फिंगर गॉल और वन गॉल इंटू नाइन ऐसा करके दिया तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आया उनको, अगर नाइन गॉल से नहीं रिजल्ट आ रहा तो। इचिंग के लिए आप सब लोग जानते ही हैं, लंबे समय से गुरुजी ये देते रहे हैं, three toe finger gall liver into three. ये बड़ा मज़ेदार था, छोटा सा ट्रीटमेंट है लेकिन रिजल्ट इतना शानदार है कि कई प्रकार की इचिंग, खुजली जिसको स्किन के ऊपर प्रॉब्लम रहती है, उनमें जैसे ही हम लोगों ने three toe finger gall liver into three, बस इतना छोटा सा ट्रीटमेंट, तुरंत इचिंग, सारे शरीर की इचिंग बंद हो गई। मेरे एक पेशेंट हैं, महिला हैं, वो उन्होंने बड़े लंबे समय तक अलग अलग तरह के घुटने, सर्वाइकल का ट्रीटमेंट लेते रहे। सडन एक दिन फ़ोन आया कि सर के अंदर छोटी छोटी फुंसियाँ हो गई हैं। तो डॉक्टर ने कहा कि ये डायबिटीज़ की के कारण हो सकती हैं, आप एक बार चेक कराएं। तो उन्होंने अपना R F T, L F T लिपिड प्रोफाइल, सब कुछ जो जो डॉक्टर ने बोला सब सारे टेस्ट करवाए, तो सारे टेस्ट नॉर्मल है, फास्टिंग शुगर शुगर भी ठीक है। फिर डॉक्टर ने बोला कि नहीं है, मुझे लग रहा है कि H B A one C check कराना चाहिए। आ, सब लोग जानते हैं थेरेपिस्ट की H B A one C जो है वो आ, तीन महीने की जो एवरेज शुगर है जिसको बोलते हैं, तो वो चेक कराया, वो भी बिल्कुल नॉर्मल है, अंडर कंट्रोल है। तो ये सर की फुंसियाँ क्यों नहीं जा रही? तो फिर डॉक्टर ने बोला कि आप स्किन वाले डॉक्टर के पास जाएं। उन्होंने स्किन के डॉक्टर के पास चले गए तो काफ़ी बड़े नाम यहाँ मोहाली के अंदर बड़ा नाम है उन डॉक्टर साहब का। लगभग तीन महीने ट्रीटमेंट लिया। बड़ी महंगी मेडिसिन है वो सर में ट्यूब लगाने वाली जो आई बैक्ट करके एक शायद वन नाइन्टी टू रुपीज़ की फाइव ग्राम की, तो एक एक या दो बार में ही लगती है पूरे सर में। वो ट्यूब बड़े कई महीनों तक वो भी लगाई, लेकिन वो सर के अंदर की फुंसियाँ ठीक नहीं हुई। तो वापस एक दिन आए कि नहीं मेरे इसका आप Neurotherapy ट्रीटमेंट बताएं क्या करूं। ये महिला थोड़ा क्योंकि वर्किंग में है, टाइम नहीं है, रूटीन में क्लिनिक नहीं आ सकते हैं, तो अभी क्या किया जाए। तो मैंने ऐसे लिटा कर चेक किया तो देखा गॉल पॉइंट में दर्द है। तो मैंने ठीक है आप ऐसा करें वन पॉइंट गॉल सीख लें। तो वन पॉइंट गॉल सीख के आप इसको <clears throat> सुबह दोपहर शाम, before breakfast, before lunch, before dinner, one point Gal into six, before breakfast, before lunch, before dinner. मज़ेदार रहा कि वो तीसरे चौथे दिन सर की फुंसियाँ गायब हो गई और मुझे लगता है शायद दस बारह दिन किया होगा। दस बारह दिन करते करते ही उनके उनके सारे सर के ऊपर की फुंसियाँ और वो जो छोटे छोटे ये थे दाने और वो इचिंग थी उनमें, वो बिल्कुल सारी ख़त्म हो गई। फिर दोबारा बहुत बार मिले उनसे, लेकिन कभी उन्होंने ये सर में फुंसी है ऐसी शिकायत नहीं की। हाँ, एक और केस याद आ गया, मज़ेदार केस था, वो था हिमाचल से एक आ, आ, एक पेशेंट थे, उनके मुंह के अंदर छाले थे। <clears throat> उन्होंने बारह साल से कोई छोड़ा नहीं जहाँ कोई इलाज ना करवाया हो। तो आ, कैंसर तक का टेस्ट जो है मुंह से, वो F N S C test बोलते हैं जिसको कि पीस लेकर थोड़ा मांस का टुकड़ा लेकर जो टेस्ट किया जाता है, नीडल टेस्ट बोलते हैं जो, वो भी वहाँ तक भी चले गए, तो उसमें भी कुछ नहीं आया कि डॉक्टर ने बोला it's it's inflammation only. Inflammation की काफ़ी सारी मेडिसिन उन्होंने खाई।
तो हमारा एक कैंप लगा था सोलन में, उसमें एक पेशेंट के मुंह के छाले ठीक हुए थे, उनको वन पॉइंट लीवर दिया था, तो वो बड़े सालों के छाले थे, वो ठीक हो गए। तो मेरे साथ थेरेपिस्ट थे एक हमारे होशियार सिंह जी, तो ऐसे मैंने बोला उनको, मैं कहा आप ऐसा करें एक बार इनका पेन पॉइंट चेक करें। तो उनका अजय जी इनके गॉल में काफ़ी दर्द है। तो बोला ठीक है, गॉल का दर्द निकालो। तो C N N S Gal, six toe finger Gal, one Gal into six, ये दिया। आप हैरान होंगे, हम लोगों ने शायद मॉर्निंग में कैंप चल रहा था, तो इवनिंग शाम होते होते दो बार ट्रीटमेंट लिया उन्होंने। और शाम को उन्होंने बोला कि मैं आज आ, मुझे ऐसे टेस्ट आ रहा है मुंह के अंदर, जो इतने कई सालों से मुझे लग रहा था कि मुंह में पता ही नहीं चल रहा कि मेरे क्या हो, ये है, टेस्ट क्या है, अजीब सा टेस्ट रहता था मुंह का, तो आई फील बेटर। तो मैंने उनको जाते समय मैंने कहा ठीक है आप ऐसा करें, one point Gal into six, इसे ऐसे ही before breakfast, before lunch, before dinner. तो ये पेशेंट भी लगभग बारह तेरह दिन के बाद मुंह के सारे छाले ठीक हो गए। उन्होंने ट्रीटमेंट कंटिन्यू डेढ़ दो महीना तक फिर वो अपने आप करते रहे। मैंने मैंने क्योंकि वहाँ सेंटर तो नहीं है आजू बाजू में कहीं, तो दूर गांव से थे, सोलन के पास गांव है वहाँ उनका, तो मुंह के छाले पूरी तरह से खाली गॉल पॉइंट का। इसलिए बार बार गुरुजी कभी कभी हम लोग भी बड़े लंबे केसेस में उलझ जाते हैं ना, गुरुजी बार बार बोलते हैं कि डायग्नोज जो है वो वो हमारे पास x ray, M R I, C T scan, ये Neurotherapy में नहीं है। Neurotherapy में डायग्नोज का एक ही पॉइंट है कि हम नेवल के सराउंडिंग जो पेन पॉइंट हैं उन पे ध्यान दें। अलग अलग डिजीज, बड़ी बड़ी डिजीज में कभी कभी बड़ा डिटेल में पढ़ते हैं कि क्या क्या है, उसमें जाने का इतना लंबा चौड़ा ठीक है, आगे स्टडी के लिए पढ़ना चाहिए, डिजीज़ के बारे में डिटेल जानकारी आपको होना चाहिए, लेकिन आ, ऐसा ना हो कि हम लंबे लंबे वो स्टडी के चक्कर में जो मूल चीज है अपनी वो है पेन पॉइंट, उस पे उस पे दाएं बाएं ना हो। एक और आ, हाँ याद आ गया कि एक और महिला आए थे, वो उनको काफ़ी दिन से माइग्रेन और नी पेन का ट्रीटमेंट कंटिन्यू चल रहा था, तो काफ़ी बेटर था। तो एक दिन उन्होंने हमारे एक जो क्लिनिक में महिला थेरेपिस्ट हैं उनसे बात की कि मेरे जो यूरिन वाला हिस्सा है, पार्ट है विजाइनल के अंदर जलन है और खुजली बहुत है।
तो जो थेरेपिस्ट थी वो मेरे पास आई कि सर इनको ऐसे ये भी है। तो मैंने कहा ठीक है, गॉल सिखाओ। गॉल सिखाओ मतलब पहले गॉल पॉइंट चेक करो। चेक किया तो गॉल के अंदर, गॉल पॉइंट के अंदर काफ़ी दर्द है। One point Gal into six, दिन में एक बार अपने आप करना है, कभी भी कर सकते, रात को सोते समय करिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा, सोने से पहले। वो ट्रीटमेंट उनको सिखाया, तो वो इतने दिन से जो माइग्रेन और घुटनों के पेन में भी आ, थोड़ा मैं ये कहूँगा कि स्लो रिजल्ट आ रहा था, जैसे उन्होंने गॉल पॉइंट करना शुरू किया मज़ेदार रहा। वो माइग्रेन और गॉल ब्लैडर ये नी पेन में तो जो है वो आ, मतलब फास्ट रिजल्ट आया ही आया, साथ में विजाइना के अंदर जो जलन और वो खुजली थी वो अपने वो भी बंद हो गई। तो ये भी एक ध्यान दें हम लोग कभी कभी बहुत छोटे छोटे पॉइंट हैं Neurotherapy में। फिर एक और एक महिला है कि बच्चा ठीक है, इंटेलिजेंट है, टॉपर है, बड़ा अच्छा स्टडी में तो बहुत शानदार है, लेकिन जरा सी बात पे झगड़ लेता है, सहता नहीं कुछ भी किसी का, तो इसके लिए कुछ क्या करें? तो आप जानती हैं वो ज़्यादा झगड़ेगा तो गॉल में गुरुजी कहते हो इसका गॉल ठीक कर दो। तो मैंने उनको उनकी मदर को सिखाया ट्रीटमेंट, मैंने कहा वन पॉइंट गॉल ट्रीटमेंट, वो रोज़ ट्रीटमेंट लेने भी नहीं आएगा क्योंकि वो स्टडी बहुत करता है, पढ़ता है बैठ के अच्छे से, तो उसको अच्छा एज भी ऐसी है, चौदह पंद्रह साल की एज है, तो रोज़ क्लिनिक में लेके आना, दो ढाई घंटे यहाँ बैठ के लाइन में फिर ट्रीटमेंट लेके जाना, और ट्रीटमेंट कितना है, ट्रीटमेंट है one point Gal into six, उतने से ट्रीटमेंट के लिए। तो मैंने उसकी मदर को बोला आप सीख लें, आप घर में करें इसको ट्रीटमेंट। तो लगभग शायद मेरे ख्याल में अठारह बीस दिन इतना ही ट्रीटमेंट देने से ये बच्चा बिल्कुल नॉर्मल, मैंने नॉर्मल माने दोबारा स्कूल से कोई शिकायत नहीं आई। आज मेरे ख्याल में डेढ़ दो साल हो गए उस बात को, तो दोबारा उन्होंने नहीं कहा। मैं बहुत बार पूछता रहता हूँ ऐसे पेशेंट को कि कैसे है, अभी है उसका नाम बच्चे का, तो अभी कैसा है? तो उन्होंने बोला कि नहीं अभी अभी बिल्कुल ठीक है जी, अभी हमारा अभी एकदम नॉर्मल है। एक को पिछले दिनों ही एक और फ़ोन आया कि ऐसा रात साढ़े आठ बजे का टाइम था, तो ये गॉल में दर्द है, सॉरी गॉल रीजन में पेन आ रहा है, दर्द आ रहा है। तो साढ़े आठ बजे हैं, क्लिनिक का टाइम तो ऑफ हो गया, थेरेपिस्ट जा सकता है घर में, नहीं हम लोग दूर हैं जी। तो मैंने बोला ठीक है वीडियो कॉल करो। वीडियो कॉल किया तो मैंने बोला यहाँ टच करके देखो, उनकी वाइफ को बोला तो बोला हाँ पेन तो बहुत है जी यहीं, और दर्द भी यहीं हो रहा है <clears throat> इसका क्या करें। तो मैंने वीडियो कॉल करके, मैंने अपने घर में बैठे थे, मैंने वाइफ को बोला, मैंने कहा मैं आप पैर सीधे करो ज़रा। तो मैंने उनके पैर पे C N N S gall, six toe finger gall, one gall ये करके दिखाया। मैंने बोला अच्छा वहाँ आप करो, ऐसे ऐसे ही करो, और दर्द ज़्यादा रहे तो एक एक घंटे के गैप से दोबारा रिपीट कर सकते हैं। तो उन्होंने शायद दो बार दिया तो पेन, उनका फ़ोन आया कि अभी तो बिल्कुल दर्द ठीक है और जो सो भी गए हैं, तो पेशेंट को आराम आ गया है। तो पेशेंट बिल्कुल नॉर्मल सो गया है। मॉर्निंग में उठे तो उन्होंने, मैंने बोला एक बार कल अल्ट्रासाउंड जरूर करा लेना, पता चल जाएगा क्या है। नेक्स्ट डे अल्ट्रासाउंड कराया तो पता चला कि वो बारह एम एम का स्टोन है। <clears throat> अभी पेशेंट ट्रीटमेंट ले रहा है, पेन नहीं है। डॉक्टर बोला तुरंत निकलवाओ इसको, गॉल ब्लैडर में स्टोन है, बाद में बड़ा होगा तो फटेगा, फिर मुश्किल में आओगे, तो इससे अच्छा है आप इसको अभी निकलवा दें। लेकिन वो खाली C N N S gall, six toe finger gall और वन गॉल इंटू सिक्स इतना ही देते। अभी तक तो पेन दोबारा लौट के नहीं आया। आ, सभी न्यूरोथेरेपिस्टों को ध्यान में होगा, जो एक्चुअल ट्रीटमेंट है Neurotherapy में वो हम देते हैं थ्री टो फिंगर, ना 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 sorry, three gall seven liver six A D R और बारह liver six A D R. Gall bladder में जब दर्द रहेगा या गॉल ब्लैडर में स्टोन की वजह से जो दर्द रहता है उसमें ये ट्रीटमेंट पेन के लिए देते हैं शुरू में, बाद में किडनी क्लियर और वो जो बाकी ट्रीटमेंट है बेटर प्लस न्यू गॉल है उसको गॉल ब्लैडर के स्टोन के लिए जो देते हैं हम लोग, लेकिन शुरू में इतना देते थे। लेकिन उस दिन पता चला कि C N N S gall, six toe finger gall और वन गॉल, ऐसे बहुत सारे केस हैं। आचार्य जी कभी मौका देंगे तो मैं और भी इस तरह के केस, खाली सिंगल पॉइंट मैं बहुत बार कहता हूँ सभी थेरेपिस्ट से। मुझे याद है हम लोग गुरुजी के साथ गए थे वहाँ, ये, ये गॉल का पॉइंट तो नहीं है लेकिन ऐसे ही सडन याद आ गया। तो गुरुजी के साथ हम लोग जलंधर में शायद थे कैंप में, तो वहाँ एक महिला आए, उन्होंने कहा कि मेरे जो है वो बॉडी में कहीं भी टच नहीं कर सकते, मेरे बहुत पेन है। तो गुरुजी ने कहा आपके तो हाथ ठंडे हैं, आपके पैर भी ठंडे हैं, तो आप थर्मामीटर से बॉडी टेम्परेचर चेक करो। उन्होंने चेक किया है, आई थिंक 96 था दोपहर के समय में, उनका बॉडी टेम्परेचर 96 है। तो गुरुजी ने तुरंत थेरेपिस्ट को बोला कि ठीक है, इसको छः medulla, six medulla into three, तीन बार दे दो, आधे आधे मिनट के गैप से। तो तीन बार दिया, चेक किया तो जो 96 है 97 हो गया, फिर 98 हुआ, 98.4 आ गया। ऐसे आधे आधे घंटे के गैप से तीन चार ट्रीटमेंट दिए। गुरुजी ने बोला अब ऐसा कर, दंड बैठक लगा के दिखा। <laughs> तो पूरी बॉडी का दर्द निकल गया खाली सिक्स मेडुला से। तो बड़े बड़े ट्रीटमेंट तो ठीक है, अच्छी बात है, वो जब आप क्लिनिक चलाएंगे तो उसका अनुभव रहता है अलग ही, लेकिन ऐसे छोटे छोटे ट्रीटमेंट से भी पेशेंट ठीक होता है। ऐसा हमें जब उसका पॉइंट हमारा काम क्या करता है, जब जिस दिन ये विश्वास होगा तो फिर आप Neurotherapy करेंगे, आप घिसाई पिटाई नहीं करेंगे पेशेंट के ऊपर। बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य जी, आज समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।